हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे नींबू का मसालेदार अचार। बच्चे हों या बड़े, परिवार में सभी इसका चटपटा स्वाद बहुत पसंद करेंगे। विटामिन सी से भरपूर नींबू काफ़ी फ़ायदेमंद भी होता है, तो झटपट बनाएं नींबू का अचार और इसे बनाना भी बहुत आसान है। जिसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए आइए देखें। सादा नमक आधा कप, नींबू 500 ग्राम अचार बनाने के लिए और 5 नींबू अलग से नींबू के रस के लिए, हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, काला नमक 2 टीस्पून, बड़ी इलायची छिली हुई 3 या 4, जीरा 1 टीस्पून, अजवाइन 1 टीस्पून, लौंग 10, मेथी दाना 1 टीस्पून, काली मिर्च 1 टीस्पून। अचार बनाने के लिए हमें पीले नींबू लेने चाहिए, हरे नींबू ना लें। नींबू का अचार पतले छिलके वाले कागजी नींबू का अच्छा बनता है, इसमें रस ज़्यादा होता है। और बिना दाग धब्बे वाले नींबू लें। अचार बनाने के लिए सबसे पहले नींबुओं को धोकर 1 घंटा पानी में भिगोकर रख दीजिए। यहाँ मैंने नींबुओं को 1 घंटे भिगोकर ले लिए हैं। फिर नींबुओं को पानी से निकालिए, सूखे साफ कपड़े से पोंछ लीजिए। यहाँ मैंने सारे नींबू पोंछ लिए हैं और उन्हें पानी से धोने के बाद अच्छे से सुखा लें, चाहे तो धूप में भी सुखा सकती हैं। अब एक नींबू के 4 या 8 टुकड़े कर लें या नींबू को अपने मनचाहे टुकड़ों में काट लें। उनके अंदर के सारे बीज चाकू की सहायता से निकाल लें। यहाँ मैंने सारे नींबुओं को काट कर तैयार कर लिया है। अब इसमें सारा सादा नमक और सारी हल्दी भी डाल दें और मिला दें। अब किसी कांच, चीनी मिट्टी या प्लास्टिक के साफ कंटेनर में नींबू के टुकड़ों को भर दें।
और कंटेनर के ढक्कन को बंद करके पंद्रह दिन के लिए धूप में रखें। और अगर धूप नहीं है तो रूम के अंदर ही रहने दें। दो या तीन दिन में एक बार कंटेनर को हिलाकर नमक और हल्दी लगे नींबू को ऊपर नीचे कर दें। ये देखिए, पंद्रह दिनों के बाद नींबू का छिलका अच्छी तरह नरम हो चुका है। पंद्रह दिन बाद एक टुकड़े को निकाल कर हाथ से दबा कर देखें। यदि आसानी से दब जाए तो समझें कि नींबू गलकर तैयार हो चुके हैं। जब नींबू का छिलका नरम हो जाए तभी इसमें मसाले मिलाएं। अब एक कढ़ाई गरम करें, उसमें जीरा, अजवाइन, मेथी को हल्का ब्राउन होने तक धीमी गैस में भून लें। हमारे मसाले भूनकर तैयार हो गए हैं। अब इन्हें हल्का ठंडा होने दें। अब एक जार में भुने मसाले, काली मिर्च, काला नमक, बड़ी इलायची के छिलके हटाकर उसके दाने, लौंग मिला दें। सभी मसालों को बारीक पीस लीजिए। ये देखिए, यहाँ हमने मसालों को बारीक पीस लिया है। अब इन मसालों को हम नमक हल्दी लगे नरम नींबुओं में मिलाएंगे। उसके लिए एक मिक्सिंग बाउल लें, उसमें नींबुओं को ट्रांसफ़र कर दें। अब सभी बारीक पिसे मसालों को इन नींबू के अचार में मिला दें। अब जो पांच नींबू हमने अलग से लिए थे उनको काट कर उनके बीज निकाल कर उनका रस निकाल लें। यहाँ हमने सारा रस निकाल लिया है। अब इस नींबू के रस को अचार में मिला दें ताकि नींबू सूखे ना रहें। दो तीन दिन के अंदर सारा मसाला नींबू के अंदर अच्छी तरह पहुंच जाएगा। हमारा चटपटा नींबू का अचार बनकर तैयार है। नींबू के अचार को लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। कंटेनर जिसमें अचार भरकर रखेंगे उसे उबलते पानी से धो लीजिए और धूप में सुखा लीजिए। कंटेनर को ओवन में भी सुखाया जा सकता है। अचार जब भी खाने के लिए निकालें हमेशा साफ और सूखी चम्मच का प्रयोग कीजिए। ये देखिए कितना स्वादिष्ट अचार बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. ऐसी और भी इंस्टेंट और easy to cook homemade food recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।